हेलो दोस्तों स्वागत है हमारे यूटूब चैनल माईजान इंडिया में आज हम भारत के कुछ ऐसे खतरनाग मिसाईलों के बारे में बताएंगे जिसे सुनकर आपको अपने देश के उपर गर्ब होगा भारत के पास ऐसे खतरनाग मिसाईले है जिसे मैं आपको बताऊंगा कि वो कौन-कौन सी खतरनाग मिसाईले है जो भारत को युद्ध में बिज़य दिला सकते है तोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सस्क्राइब कर लीजे और बेल आइकन को दबाना ना भूले अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना और इस्टाग्राम पर भी आप हमें फोलो कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं डियार्डियो के द्वारा भारत में मिसाइलो का निर्माड किया जाता है जो किसी भारतिय सेना को सक्तिसाली बनाते हैं डियार्डियो नई टेकनोलजी पर अनुसरंधन करता रहता है जिससे सक्तिसाली और सस्ते हथियार का निर्माड किया जा सकेगा अभी तक DRDO दोरा निर्मित मिसाइले भारतिय थल सेना, वायू सेना और नो सेना में सामिल की गई है इन मिसाइलों की सहायता से भारतिय सेना सीमाओं की रच्छा कर रही है DRDO दोरा दी गई मिसाइलों से दुसमन देश भैभीत रहते हैं इस लिश्ट में भारतीय सेना की सबसे सकतिसाली मिसाइलों की जानकारी देंगे। भारत के बेग्यानिक पर्दिदिन नए नए परिक्षण करते रहते हैं, जिससे ये सनुष्चित करना मुश्किल है कि भारत के पास कुल कितनी मिसाइले हैं। ये सुरक्षा कारणों से भी नहीं पताया जा सकता। पिर्थवी मिसाइल भारत की तीनों सेनाओं को मजबूत परदान करती है ये मिसाइल, अलग-अलग वर्जन में बनाई गई है। पिर्थवी वन ये थल सेना के लिए बनाई गई है। इसकी रेंज 150 किलोमीटर है। ये अपने साथ 1000 किलो बारूद ले जाने में सक्चम है। इससे जमीन से हावा में छोड़ा जा सकता है। पिर्थवी टू मिसाइल, इस मिसाइल का निर्माड विशेश रूप से वायुसेना के लिए किया गया है। ये 250 किलोमीटर तक अपने लच को भेद सकती है। इसमें 500 किलो ग्राम बारूद के साथ फाइटर प्लेन से छोड़ा जा सकता है। पिर्थवी टृ इसकी मारक छमता 350 किलोमीटर है। इसको मुख्यात नोसेना के लिए बनाया गया है। किसी भी लड़ा को विमान के द्वारा इस मिसाइल का परियोग किया जा सकता है। अगनी मिसाइल मिसाइलों की छमता को बढ़ाते हुए अगनी मिसाइल का अविसकार किया गया है। इसके कई वर्जन लॉंच किये गए हैं। अगनी 1 इसकी मारक छमता 700 किलोमीटर है। इसके लिकुवेट फ्यूल का परियोग किया जाता है। इस मिसाइल के द्वारा एक हजार किलो ग्राम का परमाडू बम भेजा जा सकता है अगनी थिरी मिसाइल भारतिय सेना के लिए वर्क 2006 से जुलाई महीने में अगनी थिरी का सफर परिक्षड किया गया था इसकी मारक छमता 3000 किलो मीटर तक है जिससे 4000 किलो मीटर तक बढ़ाया जा सकता है इसके द्वारा 600 से 1800 किलो तक के परमाडू बम को भेजा जा सकता है अगनी फोर मिसाइल ये मिसाइल पाकिस्तान के किसी भी इससे को बरबात करने के छमता रखता है इसके साथ ही ये आधे चीन को अपना निसाना बना सकता है इसकी मारक छमता 4000 किलो मीटर है इसका परिक्षड 2011 में किया गया था इस मिसाइल को भी परमाडू छमता संपन बनाया गया है अगनी फाइब इस मिसाइल का सफल परिक्षड अप्रेयल 2012 में किया गया था इसकी मारक छमता 5500 किलो मीटर है जिसे 7000 किलो मीटर तक बढ़ाया जा सकता है इस मिसाइल की चद में पूरी चीन आता है बर्स 2015 में इस भारतिय सेना को सोब दिया गया था धनूस मिसाइल ये मिसाइल पिर्थवी थिरी का परिवर्तन है इस मिसाइल का निर्माड़ DRDO में साल 2000 में किया गया था पहली बार INS सुभद्रा से इसका परियोग किया गया था इसकी रेंज 250 से 350 किलो मीटर है सोरिया मिसाइल इसकी रेंज 600 किलो मीटर है इसमें 1000 किलो ग्राम तक परमाडू सामागरी भेजा जा सकता है मुख्यात ये भारतिय थल सेना के लिए बनाई गई है सांगरिका मिसाइल सांगरिका का अर्थ समुद्र से पैदा होने वाला है इस मिसाइल का मुख्य रूप से नौ सेना के लिए बनाया गया है इसकी लंबाई 8.5 मीटर है इस मिसाइल के द्वारा 500 किलो तक बारूद ले जा सकता है इसका निर्मार 1991 में सुरू किया गया था जो 2001 में बनकर तयार हुआ इसकी मारक छमता 750 किलो मीटर है निर्वय मिसाइल ये एक सूपरसोनिक क्रूज मिसाइल है इसका परियोग थल सेना जल सेना और वाय सेना तीरों सेनाओं के द्वारा किया जा सकता है इसकी मारक छमता 1000 किलो मीटर है मोचित मिसाइल इसकी मारक छमता 120 किलो मीटर है मोचित मिसाइल की तकनीकी रूस से खरीदी गई है ब्रमोज मिसाइल ये एक सूपरसोनिक क्रूज मिसाइल है जिसके DRDO ने रूस के NPO के साथ मिलकर बनाया है इसकी मारक छंता 290 किलोमीटर है जिससे 300 किलोमीटर तक बारूत का परियोग किया जा सकता है इस मिसाइल को जल, थल और नौसेना के लिए बनाया गया है इसकी गती 2.5 से 2.8 मेक स्पीड है ये दुनिया के सबसे तेज गती से चलने वाली क्रूज मिसाइल है भारत ने बर्स 2011 तक 110 ब्रमोज मिसाइल के निर्माड कर चुका है आकास मिसाइल इस मिसाइल के द्वारा 18,000 फीट की उंचाई पर 30 किलोमीटर की दूरी तक उड़ते हुए लड़ाको विमान को निसाना बनाया जा सकता है ये परमाडू तकनिक से संपन है इसके द्वारा एक साथ कई टार्गेट पर निसाना लगाया जा सकता है परहार मिसाइल ये कम डेंज वाली एक सकती साली मिसाइल है इसकी मारक छमता 150 किलोमीटर है ये मुख्याल थल सेना और वायू सेना के लिए बनाई गई है ये 250 सेकेंड में 150 किलोमीटर की दूरी तै कर सकती है सूरिया मिसाइल ये मिसाइल निर्माड धीन है भारत सरकार ने अभी तक अधिकारिक रूप से इस मिसाइल के बारे में एक भी खुलासा नहीं किया है ये भारत की पहले इंटर कॉंटिनेंटन बलेश्टिक मिसाइल है जिसकी मारक छमता 5000 से लेकर 10,000 किलोमीटर तक है तो दोस्तों ये थी भारत की कुछ मिसाइले सक्तिसाली मिसाइल के भविष में जानकारी उपलब्द कराई है ये इस जानकारी के संबंद आपके मन में किसी भी परकार का प्रस्ण आ रहा है तो अधवा उसे कॉमेंट करके बताए और अगर वीडियो को अच्छा लगे तो इसे लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ सेर करिए हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करिए धन्यवाद